आप सभी को स्वागत रेविजोन फार्मिंग लीडर में मैं रेवी त्यागी आप पहोष्ट एंड दोस्त मेरे बुजुर्गों और किसान सातियों को मेरा राम राम तो किसान सातियों आज हम जाएंगे सुधीर कुमार त्यागी जी के हाँ जहां हमें वो कोई नई तरह की खेती या फसल दिखाएंगे तो चलिए देखते हैं किसान भाईयों हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और घंती के बटन को जरूर दबाएं किसान भाईयों हमें तरह करें सुदीर कुमार जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवी जोन फार्मिंग लीडर में जी धन्याबाद आप हमारे चैनल पर जब भी आए हैं आपने कुछ न कुछ किसान भाईयों के लिए अलगी खेती के बारे में बताया है पीछे आपने चुकंदर पैदा किया था और बड़ी अच्छी पैदावार हुई और आपके मार्क दरसंग में गाउं में बहुत सा चुकंदर बोया गया और इस साल भी मुझे लग रहा है कि बहुत लोग चुकंदर बोयेंगे बिलकुल बोयेंगे तो अब आपने जो यह खेती की है यह क्या है इसके बारे में किसान भाईयों को बताएं हाँ मैं यह बता दूँ कि इसको जो है जो गिरामीन भासा में मोस्ली सुकलाई कहते हैं जी और इसको अलग-अलग च्छित्रों के हिसाब से अलग-अलग इसके अब इसको मुसर दाना भी इसका नाम है अच्छा मुसर को ठतिया है और यह अलग अलग च्छेत्रों सो जाए तो च्छयाम च्छा quartz सका जादा आप उपयोगता आप हो जीवन चेका निए बनाया जाता है। गुल को तयार करने में इसका जूपयोग किया जाता है। QR कनिक गुल करने में जहाँ कर्भोवाइटरेट और उसकी निखारी यह उसकी चमक के लिए जहना केमिकल इस्टेमाल किया जा रहा हो। जिए महाँ यह तरह से और प्राकर्तिक केमिकल है, प्राकर्तिक एक तरह से टोनिक है, जब हमारे कड़ाओं में रस रखा जाता है, पकता है, तो तब उसको हम साफ करने के लिए इसको प्रियोग में लाते हैं, इसका एक लारा बनता है, कूटने के बाद में इसको जो है, इसका लारा बना के इससे हम न कि जो अगर तैयार किया है उसकी सपाई की ए है तो वह पूरत है अपने सब्सक्राइख यह कहाँ है कि गूड की निखारी इसके बरas if you अच्छान पार्वी नहीं है अच्छा इस च्छाहिए कि लिए प्राकरति पूंग तो जो यहां है रहिए कुमारी जो पर जो है चमक लाने के लिए साफ सुत्रा बनाने के लिए इसके बिना संभावी नहीं है अच्छा ये इसकी जो है प्रेजेंटेशन बहुत जरूरी बिल्कुल बिल्कुल तो सुधीर कुमार जी बात अब यह है कि मालिया जैसे कोई किसान भाई इसे बोता है तो इसका पर ए कीरे कीमिकल कोई ड़न बहुत है तो तो इस तो तो इसमें रुकिट महाई जाएगी अच्छा झाह और एकड में कितना बोया जाता है ये मैं तुम्हें एकड में बताता हूं इसके एक अमें ये समझे कि बंद्रे किलो आप एकड में इसका बीज ढाल सकते हैं अच्छार और इसका 200 रुपे से लेकर जो है तीन सो रुपे तक आपको बीज मार्केट से मिल जाएगा और आप कि जाँ जाज ह Tips को खाली शेव घखे जो साहितście जुकांक गिंड अब बाती के पानी कोवार किने बहा गार गया जाता है अलाइस पानी कर दा दूए इस चाइब है। को कि इस दूम्हेत के पानी का इसब ऑटा नहीं करने कर दो है। और जैसे ही हमारे कोलू चलते हैं तो इसकी डिमांड आजाती है तो यह इसके जो उत्पादन जो छमता है इसकी मैं समझता हूं कि जो बढ़िया ताखतवर जमीन है जो दोमट बलुई मट्टी है उसमें आप इसमें 20 कौंटल तक भी पर बीगा और यह समझें 120 कौंटल आप ऐसे एक अड़ न्काल सकते है क्योंकि इसकी एक खास्यत है कि यह पूरा गिक था डंडी बिकती है पूरी अच्छा यह मतलब पूरा पोधा इसका जो है उसने अच्छा है इसकी अब यह लाल डंडी होने के बाद में इसके लारा हो जाएगव वह इसका बढ़िया उपियो लाल डंडी हो जाएगी, लाल कलर में आ जाएगी, रेड कलर में, उसके बाद ये जो है, बहुत ही बढ़िया और ये गुल में, जैसे आपने इस दौले के बारे में, किसान भाहियों को बताया, अब अगर तैयार हो जाता है, तो ये, आप, किसान जो है, कहां सेल करें, इसकी बहुत जरूरी है, देखिए इसके तीन तरीके हैं, कभी-कभी तो ऐसा होता है, कि आपके खेत में खड़े वे भी जो है, कुछ पैकार आ जाते हैं, जो खड़े खेत को खरीदने वादा है, खड़े खेत को भी खरीद लेते हैं, और आपका बहुत ही बढ़िया एक विक्र तो यह दूसरा तरीका हो जहां भी गन्यका चेतर है, कोलु चलते हैं, तो महां इसके मंडी अवस्य होती है, गुड मंडी में ही इसकी जो है, सुकुलाई और दोला मंडी भी होती है, विक्री वाले जो है, विक्रेता होते हैं, और सबसे बड़ी बात है, कि पश्चिम यू जो है, सेल उट होती है, और चोटी मंडी जैसे स्याने है, महां भी यह जाने में इसकी सेल हो सकती है, तो सुधीर कुमार जी जैसा कि आपने मंडी भी बताई और यह इस तरीके से सेल होता है, तो अब इसका जो रेट है, वो कैसे डिसाइड होता है, और किस तरीके से चलता यह जब शुरुवाति दोर होता है इसका जैसे को सुछले हैं जिए कbnह़ें तो सुरुवाति दोर में चूकी जादा होती है और हमें द्वाइन के लिए यह खेत कहले करने होते हैं तो मंदी मरूफि इसका तो फिलाल की इस्तिती में दस रुपे किलो मतलब एक हजार रुपे कुंटल आपकी बिक रही है तो जो एक एक एकड़ है जिए एक एकड़ में यह कितना पैदावार हो जाती है इसकी 120 कुंटल 120 कुंटल जो है आपका एकड़ में यह पैदावार हो जाती है तो यानि कि अगर मालिया हम 1000 कुंटल के हिसाब से लगाए हाँ तो एक लाग बीस हजार रुपे कर एक अरसे इसमें से आप जो है तो यह तो आपने बिलकुल इसका कम रेट बता है और हाइस टीए कहां तक जाता है या जब यह फसल जो है अपने चरंपा आती है जब लाज पीरियट में तो यह पिछले वर्स की में आपको बता दू कि करीब 200 रुपे पर केजी जो है यह 200 रुपे पर केजी बिका है यानि कि 20,000 रुपे कुंटल तक भी यह बिकी है पिछले सीजन में तो बस आप देख करने के लिए गुड को अच्छा बनाने के लिए गुड को और गैनिक बनाने के लिए इसका यूज होता है अब यह इतना महंगा है तो यह इतना महंगा क्यों है इसका यह क्या है मैं बता दूँ चुकि हम लोग तो किसान होने के नाते इसके बारे में इतना बहुत कुछ ज के अथनॉर जो यह हो डवार जो किसान बाएं उनसे दॉले यानि की खेती के बारे में क्या कहना चाहेंगे मैं यह कहना चाहूँगा कि अगर जब बरसात से पूर जून और जॉलाई अगस्त अगर उनके पास में ऐसा है कि खेत खाली हैं अगर जैसे न्यार वगरा गया ते खाली हो गए तो उसमें इसको जरूर बोहने हैं और यह तो बीच की क्रॉप है बीच में आएगी है और इसको अगर जाए तक आप रोक सकते हैं जी आप इसे काट गेहूं भी बो सकते हैं जी चूब कि अब जो समय चला है अगला महिना जो तब तक इसकी डिमांड बनी रहती है एक वक्त तो ऐसा आता है कि यह मिलता भी नहीं है तो सुधिर कुमार जी आप जो नए नए प्रेक्टिकल और इस खेती में कर रहे हैं आपने जो किसान भाईयों को रास्ता दिखाया उसके लिए और हमारे चैनल पर आकर यह जानकारी ली और यह वीडियो देखी अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दवाएं यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद मैं रवीत यागी रवी जवन फार्मिंग लीडर से